Existing shareholders का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Existing shareholders का मतलब होता है मौजूदा शेयर धारक, यानी कि किसी भी कंपनी या किसी भी परियोजना में जो अभी जिनके पास उस कंपनी के शेयर हैं उनको हम Existing shareholders कहते हैं, यानी कि मौजूदा शेयर धारक कहते हैं। यानी कि जैसे मान लीजिए कोई कंपनी है, उसमें अभी पाँच लोगों ने इन्वेस्ट किया हुआ है, तो वो पाँच जो हैं अभी उस कंपनी में शेयर होल्डर हैं और जो बाद में नए शेयर होल्डर आएंगे तो उनके लिए ये जो पहले वाले शेयर होल्डर हैं ये Existing shareholder हो जाएंगे और इनके लिए वो जो नए शेयर होल्डर हैं उनको आप न्यू shareholders कह सकते हैं। तो इसके बारे में और डिटेल से पढ़ना चाहें तो आपकी स्क्रीन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप पढ़ सकते हैं और इसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।